आधरने सभी का एकलाकार बंदू बड़े बुज़दगे और मात्र सक्ती ये नोजवान धक्त काने सभी को हाजोड के प्रणाम राम राम बहुती अच्छी बात है मेरे को भी समय मिला साथ मिन्ट का तो देखो बैते पहली समझगा ओला मैं पहली सापो बंदले बाई गाचु क्योंकि बजन तो सब कलाकार बंदू गाउं चे महना में कोई दस प्रोग्राम कोई 20 कोई 30 भी ले ले चे लेकिन मैं पांच मिन्ट बोल क्योंकि रादे शाम जी गंद्रव साभिया बताए कि साथ मिन्ट में काई कर ले लेकिन में वह बात बताऊंगा दो मिन्ट में सब कुछ कर ले दो मिन्ट का भजन होगा मेरा जो सब को बोलना पड़ेगा और इस बात का भी ध्यान दखना अगर सच्छा संक्लप करके इमान सब को उसका फल मिलेगा और सजनों दो बात बताऊंगा मैं एक तो जीवन के अंदर इनसान को च्यार बातों को कभी नहीं भूलना चीए च्यार बात हमें से याद लखनी चीए समय में चालो गया है पहली बात अग मैं सब से छोटता हूं बस आदी समय से तो यहीं खतम हो दूसरी बात मैं मेरे मात पिता की संतान हूं सेवा करूंगा सारे तीर्त पुन्ने धर्म करम यहीं समाप्त हो गई तीशरी बात यह संसार नासवान है नश्ट होगा जो भी वस्तु अपने को दिखाई दे रही है एक रोज नश्ट होगा और चोथी बात मेरे को भी एक दन यहां से जाना होगा, फिर क्या को दो बेर, क्या की दुस्मनी का की सतुरता सब कुछ खतम हो गया, एक बात ओर सुन लीजिए, जीवन चार परकार से जिया जाता है, मोज, सुके, आनंद और परमानंद, इस वर्तमान समय के अंदरे सो में से 85% लोग अपना जीवन मोज में ज जीवन जेते हैं, नेचे बचे पंदरा परसेंट, उसमी से दी 10% सुक में जीवन जेते हैं, सुक क्या है, बड़े बुड़े लोग बता गये हैं, पहला सुक निरोगी काया, दूजा सुक घर में माया, सरीर स्वस्त वणा चिये, पैसे तक के से काम चल जाए, आया को ना मकान बर्यो है, क्योंकि ए माया भाई-भाई को को देती है, घर में संसकारी ओलाद हो, परिवार में प्रेम हो, क्योंकि वो पिता अपनी संदान का सबसे बड़ा सत्रू है, जो अपनी ओलाद के लिए धन इकठा करता है, तो क्या करना चीए, संसकार, ओलाद को संसकार देना चीए, अगर संसकार नहीं दिया, उस करोड़ों संपति को वो उलाद एक दिन के अंदर तबहा कर देगी और कितनी हो गये पिच्चाशी दस से पिच्चानवे और तीसरी बात बताईए आनंद आनंद किसे कहते हैं ये दो तीन बात होंगी निरोगी कया धनमाया की मोज संसकारी उलाद परिवार में प्रेम इनके अलाबा दो तीन बात और जूड़ जाती हैं समय पर सोए समय पर उठे और सुद्ध साकारी भोजन करे क्योंकि जैसा हम खाते हैं उसी के अनुसार हमारी गुद्धी और हमारा मन मनता है तो इसको कहते हैं आनंद का जीवन अब चोता है परमानंद परमानंद किसे कहते हैं 98% होगे 95 और जीते हैं और 10% सुक में और 3% आनंद में और 2% परमानंद में परमानंद क्या है जिसको सनसार से कोई मतलब नहीं है वो शिर्प उस प्रभू का भजन करते हैं और वो भजन कौन सा है सब बोलना सारे मेरी दो मिन्ट बची है दॉज सीप लेते हैं मेरा देशाम, मेरा देशाम, मेरा देशाम मेरा देशाम, मेरा देशाम, मेरा देशाम रादे शाम, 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 रा लो शितारामैं शितारामैं शितारमजे मार्णोबtar